अब दोस्तों आज के सुड़ियों मैं आपके साथ में अमेजिंग टिप शेर करने वाली हूं जो आपकी बहुत ज़्यादा काम आने वाली है मेरे चानल पर आपको ऐसे इंट्रेस्टिंग टिप्स मिलते रहते दोस्तों वह भी रोज इसलिए अभी तक आपने मेरे चानल को सब्सक्राइब ने के तो सब्सक्राइब चल दी से चल दी कर लिजे और बेल आगिन के साथ ताकि सारी वीडियो की नोटिफेकेशनस मेरी आपको सबसे पहले मिल जाएंगी चल दी वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तों हम अपने चेरे का बालों का धियान रखते ही हैं लेकिन हम अपने हाथ पैरों का धियान रखना भूल जाते हैं तो आज के जो गजब की रेमेडी है आपके हाथ पैरों के लिए हाथ पैरे अगर सूरे की हानी कारकेड़ों के वज़े से टैन हो जाते हैं जिसे हम नजर अंदास कर देते हैं तो बिल्कुल भी नजर अंदास ना करें दोस्तों एक बहुत ही गजब का रेमेडी में आपके ल है वो है इनो आप इनो का कोई भी पाउच ले सकते हैं इनो क्या होता दोस्तों इनो में सिट्रिक आसिड होता है सोडियम बाइकार्बोनेट होता है नेचर में यह होता है आपको केवल यहां पे इनो का इस्तमाल नहीं करना है इनो के साथ आपको करना है ग्लिसरीन का इस्तमाल और इनो के साथ यदि आप ग्लिसरीन का इस्तमाल करते हैं तो यह आपको बहुत ही गजब का रिजल्ट देता है क्योंकि ग्लिसरीन जो होती है न दोस्तों यह हमारे तवचा को मौश्यराइज करने का काम करती है हमारी तवचा में ये नमी बनाए रखती है और इसकी इनी खूबियों के कारण mostly beauty products में glycerine का इस्तमाल किया जाता है glycerine आपके skin को soft smooth करता है और dryness को दूर रखता है और इनों के साथ यदि हम glycerine का इस्तमाल करते हैं दोस्तों तो ये हमारे skin के लिए बेहती जाता फाइदिमन है इन दोनों का ही मिश्रन हमारे skin को moisturize रखता है साथ ही हमारे skin tone को lighten करता है sun tan को remove कर हमारे skin को glowing बनाता है आप एक पूरा इनों का pouch ले ले आप इस मिश्रन को अपने हाथों पर लगाए अपने पैरों पर लगाए यदि आपकी गर्दन जो है वो हलकिल की dark होने लगए है तो गर्दन पर भी आप इस मिश्रन को लगा सकते हैं अब इनों में आपको मिलाना है glycerine को पहले हैं इसमें हम एक चमच glycerine मिलाएंगे और जरुवत पढ़ने पर और थोड़ा सा glycerine हम इसमें आड़ करेंगे दोस्तों इस रेमिडी के एक बार्स के ही इस्तमाल से आपको फर्क मैसूस लगने लगेगा आपकी स्किन जो है वो शाइन करने लगेगी चमकने लगेगी और साथ ही साथ दोस्तों लाइटर भी लगेगी इस पैक को जब आप यूज करते हैं कुछ बातों का आपको धिहान भी रखना है दोस्तों कि जब भी आप इस इनों के पैक को बनाते हैं तूरंधी बनाने की बाद आपको इसे यूज करना है और इस मिश्रन को ज चमच ग्लिसरीन हमें एक इनो पैकेट में लगीगी और ग्लिसरीन आपको इसमें धीरे-धीरे ही मिक्स करना है एक साथ मिक्स नहीं करना है यह जो मिश्रन हमारा बन करके त्यार हुआ ना दोस्तो यह आपकी स्किन पर बहुत ही गजब की चमच लाएगा आपकी स्किन को टाइट कर आपकी रंगत को निखारने का काम करेगा इस रेमेडी का कोई भी साइड एफेक्ट नहीं दोस्तों बिल्कुल सेफ रेमेडी मैंने आपकी साथ में शेयर करी है दोनों ही चीज़ों को अच्छी तरीके से आप मिक्स कर लें लेकिन एक बात का आप धियान रखे कि आपकी स्किन यदी बहुत साथा सेंसिटिव है तो इस रेमेडी का इस्तमाल आप ना करें अगर आपके कहीं बॉडी पार्ट में अपके हाथ पेरों पर कहीं पर भी चोट लगी है तब आप इस remedy का इस्तमाल ना करें आप चाहें तो patch test भी कर सकते हैं वैसे इस remedy का कोई नुकसान नहीं है दोस्तों क्योंकि एनों का इस्तमाल हम खाने के लिए करते हैं हमारे पेट के लिए करते हैं तब ये कैसे हमारे skin पर नुकसान कर सकती है और glycerine का भी तो इस्तमाल हम करते हैं दोस्तों हमारे skin पर हमारे चेहरे पर तो ऐसी कोई भी डर वाली चीज़स में नहीं है तो तीसरा ingredient जो मैं से मिला रही हूँ वो है कुछ बूंदे नीम्बू के रसी करीब 4-5 बूंदे ही मैंने इसमें मिलाई है बहुत से लोगो नीम्बू का रस सूट नहीं करता तो ऐसे केस में आप नीम्बू को स्किप्ट कर सकते हैं lemon क्या करता दोस्तों lemon एक natural bleach का का काम करता आपकी skin को गोरा बनाने का ये काम करता है हाथ पेरों पे लगाने के लिए mission बिलकुल तयार है दोस्तों तो मैं अपने हाथ पर इसको लगा के बताऊंगी आप चाहें तो इस remedy को आप brush की सहायता से लगाए या अपने हाथों की सहायता से लगाए आपको इसे रगड़ना नहीं है केवल लगा के छोड़ देना है और कम से कम 30 सेकंड के लिए छोड़े उसके बाद आप इसे wash कर ले आप result देखनेंगे ना दोस्तों आपको कमाल का result मिलेगा हमारे हाथ पैरों से गंदगी को हटा देता है ये इनो का pack और साथ ही हमारे skin को glowing बनाता है और गर्मी का मौसम चल रहा है गर्मी के मौसम में सूरे की हानी कारक किर्णों से हमारे skin बहुत जल्दी tan हो जाती है दोस्तों ऐसे में इस pack का यदि आप इस्तमाल करते हैं तो आपको बहुत ही गजब का result मिलेगा आपकी skin tan जो है वो दूर हो जाएगी हाथों पर भी कई बर आपने देखा होगा कि रिंकल्स आ जाते हैं हमारे हाथ पैर काले पढ़ने लगते हैं तो ऐसे में ये pack आपको बहुत फाइदा कराएगा आपकी skin पर रिंकल्स को आने से रोखेगा आपकी skin को glowing बनाएगा बस 30 सेकंड तक आप इस pack को लगाके रखे उससे ज्यादा नहीं और इसके बादा वाश कर लें glycerine का जो हमने इस्तमाल करा है इसमें इससे आपकी skin बहुती सॉफ्ट बनेगी आपकी skin में रूखा बन नहीं आएगा आपके सामने ही मैं हाथ को वाश करके बता रही हूँ कितना गजब का इसका result आया है कितना immediate आपको इसका result मिलता है इनो जो हमारे skin पर बिल्कुल भी नुक्सान नहीं करता दोस्तों क्योंकि इनो का saven हम करते ही है हम baking वगेरा में भी इसका saven करते है हम cake बनाते हैं तब इसको इसका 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 करते है इसलिए हमारे skin पर ये बिल्कुल भी नुक्सान नहीं करता है इस remedy का 20 दिन में एक बार इस्तमाल कर सकते हैं तो दोस्तों आप इस remedy को ज़रूर ट्राय करे यह remedy आपको बहुत ज़दा पसंद आने वाली है अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी होगी इंफर्मेटिव लगी होगी तो like, share, subscribe करना बिल्कुल न भूले वीडियो को हो सके तो ज्यादा स्यादा शेयर करने की कोशिश जरूर करें अपने दोस्तों म